आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Zoochlorellae is nutritive muscular cell of hydra is an. अब यहाँ पूछा गया है ये रिलेशन क्या है जो कि जू कोरेली और hydra के बीच में पाया जाता है। तो Zoochlorellae जो है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये एक एल्गी है जो कि ऑटो, ऑटोट्रॉप है, यानी ये अपना फूड जो है वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू बना सकता है। और इसी वजह से जूजैंथेली जो है या फिर Zoochlorellae जो है ये अपना फूड प्रोड्यूस करता है और फिर hydra को सप्लाई करता है। और hydra जो है वो क्या करता है, तो hydra Defense ऑर्गन करता है और ये शेल्टर प्रोवाइड करता है। शेल्टर किसको प्रोवाइड करता है, तो ये Zoochlorellae को शेल्टर प्रोवाइड करता है ताकि इसको कोई हार्म नहीं करे। और hydra जो है ये नीडरिया का होने के कारण इनमें नीडोब्लास्ट सेल्स जो है वो प्रेजेंट रहते हैं जो कि एज ए Defense पाया जाता है, नीडोब्लास्ट सेल्स। और इसी वजह से ये दोनों जो है एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग या फिर म्यूचुअल रिलेशन में पाए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ऑप्शंस क्या-क्या है। तो लास्ट ऑप्शंस म्यूचुअलिज्म जो है जिसमें दोनों ही बेनिफिटेड होते हैं, यानी हम लोग दोनों को प्लस प्लस लिख सकते हैं, जिसमें Zoochlorellae जो है वो फूड प्रोड्यूस करता है तो ये पॉजिटिव होता है हमारे hydra के लिए, और hydra जो है इसको शेल्टर प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ Defense भी प्रोवाइड करता है, इसीलिए इसका भी जो है गेन है। तो दोनों म्यूचुअल रिलेशन में है, इसी वजह से लास्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब पहला जो ऑप्शन है वो है एमेंसलिज्म, और ये एक ऐसा रिलेशन है जिसमें जो होस्ट होता है उसको कोई डैमेज नहीं होता है, लेकिन उसके साथ जो ऑर्गेनिज्म होता है वो क्या करता है, वो लॉस में जाता है, और इसी वजह से इसको हम लोग माइनस सिंबल से डिनोट कर रहे हैं। नेक्स्ट है पैरासाइटिज्म। तो पैरासाइटिज्म हम लोग जानते हैं कि जो डिजीज कॉज होते हैं बॉडी पे वो सारे पैरासाइट्स होते हैं, जिससे कि जो होस्ट होता है वो लॉस में जाता है और जो पैरासाइट होता है वो गेन करता है, जैसे कि न्यूट्रिशन गेन कर रहा हो बॉडी से। तो इसी वजह से इनका जो, इनका जो रिलेशन है वो प्लस माइनस का होता है। और लास्ट है कमेंसलिज्म। तो ये एक ऐसा रिलेशन है जिसमें जो होस्ट होता है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो उसके ऊपर पैरासाइट होता है, पैरासाइट भी नहीं, जो ऑर्गेनिज्म उस पर डिपेंडेंट है वो बेनिफिटेड रहता है, बेनिफिटेड रहता है। और ये चीज़ हम लोग देख सकते हैं जो काऊ के ऊपर बर्ड रहते हैं वाइट वाले, वो क्या करते हैं, वो काऊ से जो है वो लीस या फिर लाइस जो है वो खा लेते हैं, और जो काऊ है उसको क्या है, उसको बेनिफिट हो रहा है और उसके साथ उसको बेनिफिट क्या, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन जो हमारा बर्ड है उसको अपना न्यूट्रिशन मिल जा रहा है। इसी वजह से उनका एक, अ, ज़ीरो और प्लस वाला रिलेशन है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन यहाँ Zoochlorellae और जो हमारा hydra है उसके बीच में क्या हो जाएगा, तो उसके बीच में एक म्यूचुअल रिलेशन हो जाएगा, क्योंकि दोनों दोनों को बेनिफिट कर रहे हैं, इसीलिए लास्ट ऑप्शन जो है वो हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।